हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने youtube channel Currentpuri में। तो दोस्तों आज हम कवर करेंगे खेल और उनमें खिलाड़ियों की संख्या। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है और यहाँ से एग्जाम में एक दो क्वेश्चन जरूर बनते हैं, तो आप वीडियो कंप्लीट देखिएगा। और यदि आपने अभी तक Currentpuri चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, बेसबॉल और खो खो में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं, सात, नौ, छह और ग्यारह। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड यानी कि नाइन। तो बेसबॉल और खो खो में नाइन खिलाड़ी होते हैं। तो अगला क्वेश्चन शुरू करते हैं, वाटर पोलो, कबड्डी और टेनिस में कितने खिलाड़ी होते हैं? यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं, नौ, ग्यारह, पाँच और सात। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन फोर्थ यानी कि सात। तो वाटर पोलो, कबड्डी और टेनिस में सेवन खिलाड़ी होते हैं। तो अगला क्वेश्चन शुरू करते हैं, पोलो में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं, तीन, दो, एक और चार। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन फोर्थ यानी कि फोर। तो पोलो में खिलाड़ियों की संख्या चार होती है। तो अगला क्वेश्चन शुरू करते हैं, बास्केटबॉल में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं, तीन, पाँच, छह और सात। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड यानी कि पाँच। तो बास्केटबॉल में खिलाड़ियों की संख्या पाँच होती है। तो अगला क्वेश्चन शुरू करते हैं, स्नूकर में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं, तीन, दो, एक और सात। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड यानी कि एक। तो स्नूकर में खिलाड़ियों की संख्या एक होती है। तो अगला क्वेश्चन शुरू करते हैं, लॉन टेनिस, टेनिस तथा टेबल टेनिस में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं, तीन, चार, पाँच या एक या दो। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन फोर्थ यानी कि एक या दो। तो लॉन टेनिस, टेनिस तथा टेबल टेनिस में खिलाड़ियों की संख्या एक या दो होती है। तो अगला क्वेश्चन शुरू करते हैं, वॉलीबॉल में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं, पाँच, सात, छह या नौ। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड यानी कि सिक्स। तो वॉलीबॉल में खिलाड़ियों की संख्या ये छह होती है। तो अगला क्वेश्चन शुरू करते हैं, रग्बी फुटबॉल में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं, सोलह, ग्यारह, पंद्रह या नौ। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड यानी कि पंद्रह। तो रग्बी फुटबॉल में खिलाड़ियों की संख्या पंद्रह होती है। तो अगला क्वेश्चन शुरू करते हैं, जिम्नास्टिक में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं, आठ, छह, तीन या दस। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट यानी कि आठ। तो जिम्नास्टिक में खिलाड़ियों की संख्या ये आठ होती है। तो अगला क्वेश्चन शुरू करते हैं, बॉक्सिंग में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं, एक, दो, तीन या फिर चार। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट, यानी कि एक। तो बॉक्सिंग में खिलाड़ियों की संख्या एक होती है। तो अगला क्वेश्चन शुरू करते हैं। हॉकी, फुटबॉल, क्रिकेट में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं, दस, ग्यारह, आठ या फिर नौ। तो इसका राइट आंसर है ग्यारह, यानी कि ऑप्शन सेकंड। तो हॉकी, फुटबॉल तथा क्रिकेट में खिलाड़ियों की संख्या ग्यारह होती है। तो अगला क्वेश्चन शुरू करते हैं। वॉलीबॉल, बास्केटबॉल तथा बेसबॉल में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या क्रमशः होती है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं। तो इसका राइट आंसर है छह, पांच और नौ, यानी कि ऑप्शन सेकंड। तो वॉलीबॉल में खिलाड़ियों की संख्या छह होती है, बास्केटबॉल में खिलाड़ियों की संख्या पांच होती है तथा बेसबॉल में खिलाड़ियों की संख्या नौ होती है। तो अगला क्वेश्चन शुरू करते हैं। निम्न में से किस खेल के प्रत्येक पक्ष की टीम में ग्यारह खिलाड़ियों की संख्या नहीं होती है? तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं, क्रिकेट में, हॉकी में, फुटबॉल में या खो खो में। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन फोर्थ, यानी कि खो खो। तो खो खो में खिलाड़ियों की संख्या ग्यारह नहीं होती है और खो खो में खिलाड़ियों की संख्या होती है नौ और क्रिकेट, हॉकी तथा फुटबॉल में खिलाड़ियों की संख्या होती है ग्यारह। तो अगला क्वेश्चन शुरू करते हैं। किस ग्रुप के खेलों में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या समान होती है? यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं, पोलो और वाटर पोलो, बास्केटबॉल और वॉलीबॉल, बेसबॉल और खो खो, फुटबॉल और रग्बी फुटबॉल। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, यानी कि बेसबॉल और खो खो। तो बेसबॉल और खो खो में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या समान होती है और इसमें खिलाड़ियों की संख्या होती है नौ। तो अगला क्वेश्चन शुरू करते हैं। शतरंज खेल की उत्पत्ति किस देश में हुई थी? तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं, भारत, चीन, अमेरिका तथा इंग्लैंड। तो इसका राइट आंसर है भारत, यानी कि पहला ऑप्शन बिल्कुल राइट है। तो शतरंज खेल की उत्पत्ति ये भारत में हुई थी। तो आज के लिए इतना ही। तो दोस्तों, ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस खेल और उनमें खिलाड़ियों की संख्या से बन रहे थे जो हमने इस वीडियो में कवर किए हैं और उम्मीद है आपका यह चैप्टर कंप्लीट हो गया होगा। और।